साल 2020 का अंतिम सूर्य ग्रहण 14 दिसंबर को पड़ने जा रहा है। इस सूर्य ग्रहण की समाप्ति के साथ ही साल की सभी समस्याओं का अंत हो जाएगा। साल 2020 में संसार ने बहुत सारी समस्याओं का सामना किया था, जिनमें से एक सबसे बड़ी समस्या थी कोरोना वायरस, जिसने पूरी दुनिया में तहलका मचा दी। दरअसल दोस्तों, ज्योतिषी कालगणना के अनुसार जो योग बन रहा है, उस योग के अनुसार धीरे धीरे अब कोरोना वायरस का अंत शुरू हो जाएगा। कई देश कोरोना वायरस पर पूरी तरह काबू पा लेंगे, जिसमें भारत के लिए भी बहुत बड़ी खुशखबरी है कि साल की शुरुआत में भारत देश में भी कोरोना वायरस का जो वैक्सीन है वो वितरित होने लग जाएगा और लोग पूरी तरह ठीक होने लग जाएंगे। इसका कोई भय और कोई डर नहीं रहेगा। तो आइए दोस्तों और जानते हैं महत्वपूर्ण सबसे बड़ी खुशखबरी। दोस्तों इस खुशखबरी को अपने तक सीमित ना रखें, जो भी आपके लिए ये न्यूज़ आया है ये एक लेटेस्ट न्यूज़ है, आपको एकदम एक्यूरेट जानकारी मिलेगी। पहले हम सूर्य ग्रहण के बारे में बात करेंगे। पहली बात तो ये सूर्य ग्रहण है जो शाम को सात बजकर तीन मिनट से प्रारंभ होगा। मैं आपको ये भारतीय समय के अनुसार बता रहा हूँ। और इसकी समाप्ति का जो समय है वो रात्रि बारह बजकर तेईस मिनट है, यानी कि बारह बजकर तेईस मिनट पर ये सूर्य ग्रहण है जो समाप्त हो जाएगा। इस दौरान आप घर से बाहर ना निकलें तो अच्छा रहेगा। वैसे ये भारत में दिखाई नहीं देगा और भारत में नहीं दिखाई देगा तो इसके sutak काल भी मान्य नहीं होगा। अब पूरी खुशखबरी को जानते हैं विस्तार से। आप देख रहे हैं जैसा कि ये एक न्यूज़ अपडेट है, भारत में टीका लगवाने के लिए होगी पूरी प्रक्रिया। जानिए हर सवाल का जवाब कि कौन सी और किस प्रकार की ये टीका लगाने की प्रारंभ होने वाला है भारत में और कब से प्रारंभ हो जाएगा। कोरोना महामारी के बीच देश में जल्द ही इसकी वैक्सीन आ सकती है। पीएम नरेंद्र मोदी भी इस बात की तरफ इशारा कर चुके हैं कि वहीं वैक्सीन को आम लोगों तक पहुंचाने के लिए राज्य सरकारें रूपरेखा बनाने में जोर शोर से जुट गई हैं। आइए जानते हैं कोरोना वैक्सीन कब और किस प्रकार दी जाएगी। कोरोना वैक्सीन को सबसे पहले यानी कि हम कह सकते हैं कोरोना वैक्सीन को सबसे पहले हेल्थ वर्कर को दी जाएंगी। इसके बाद वोटर लिस्ट के आधार पर होगी इसकी पहचान और टीकाकरण कार्यक्रम है जो सुबह नौ बजे से प्रारंभ हो जाएगा और शाम को पाँच बजे तक ये कार्यक्रम चलेगा। कोरोना वायरस महामारी के बीच देश में जल्दी ही वैक्सीन आ सकती है। पीएम नरेंद्र मोदी ने इसी तरफ जो इशारा किया है, वहीं वैक्सीन को आम लोगों तक पहुंचाने के लिए राज्य सरकार रूपरेखा बनाने में जुट गई है। ऐसे में उम्मीद है कि देशवासियों को जल्दी कोरोना महामारी से निजात मिल सकती है। लेकिन ये इन्हें सबके बीच आपके मन में सवाल होगा कि आखिर वैक्सीन कहाँ और कैसे लगाई जाएगी, वैक्सीन सबसे पहले किन लोगों को दी जाएगी, वैक्सीन के बारे में आज ये पूरी प्रक्रिया समझ लेते हैं। तो दरअसल दोस्तों यह है वो पूरा प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले किसे मिलेगी ये वैक्सीन, आपको बता दें कि कोरोना वैक्सीन सबसे पहले हेल्थ केयर वर्कर एक करोड़ हैं उनको मिलेगी। इसके बाद फ्रंट लाइन वर्कर हैं दो करोड़ उनको मिलेगी और पचास वर्ष से अधिक जो उम्र के व्यक्ति हैं यानी कि 26 करोड़ लगभग व्यक्ति बैठेंगे तो इन लोगों को दी जाएगी। इसके बाद 50 वर्ष से कम उम्र के लोगों को वैक्सीन दी जाएगी जो कि किसी पुराने गंभीर बीमारी से ग्रस्त हैं, ऐसे लोगों की संख्या करीब एक करोड़ है। यानी कि ये फ़ेज़ फ़र्स्ट में प्लानिंग के में कुल लगभग तीस करोड़ लोगों को ये वैक्सीन दी जाएगी। तो दोस्तों, यह है पूरा प्रोसेस वैक्सीन के और ये कब से दी जाएगी इसके बारे में भी जान लेते हैं। दोस्तों, ये हुआ है आपके लिए बड़ी खुशखबरी है। डॉक्टर गीता कम पानी कहती हैं कि जी हाँ, सरकार ने कहा है कि जैसे ही वैज्ञानिकों की हरी झंडी मिलती है वैक्सीन का उत्पादन शुरू कर दिया जाएगा। भारत बायोटेक, सीरम इंस्टीट्यूट और फाइजर की वैक्सीन के अंतिम अप्रूवल का इंतजार कर रहे हैं। उत्पादन की सभी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। वैक्सीन को सुरक्षा और इसके लाभ से जुड़ा डाटा जुटाया जा रहा है जो कि एफडीए को दिया जाएगा। उम्मीद है कि नए साल में हमारे देश में लोगों को वैक्सीन दी जाने लगेगी। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं जैसा कि आपसे कहा गया था वही उम्मीद भी बन रही है और योग भी बन रहा है कि हम पूरी तरह यानी कि नए साल की शुरुआत में ही कोरोना वायरस का अंत प्रारंभ हो जाएगा, वैक्सीन देना प्रारंभ कर देगी सरकार। तो ये आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है।